हेलो तो डियर स्टूडेंट्स मैंने आपको क्या क्या बता दिया आज मैंने आपको हर एक वीडियो में हर एक अप्रेटर्स बताये मैंने आपको वोल्टमीटर बताया एमिटर बताया उसके बाद में मैंने आपको साइद मेरे इसाब से वोल्टमीटर एमिटर में आपको रेते उस्टेट बलता ह surgeons न आपको 100 चुका हूं घिनला आपको डिवाइस बता रहा हूं वहां इन प्रीज है एक ऐसा डिवाइस जो व Elsie स्का पूरा है बलत यह पूरा है आपके स्लेवस में बट यहां मैं आपका इसको construction बतागे 10-14 मिनिट में खतम करूँगा उसका reason यह है क्योंकि मैं अभी आपको devices करवा रहा हूँ एक basic मतलब एक अलगी series के अंदर मैं आपको करवा रहा हूँ ठीक है devices तो अगर मैं आपको एक अलग series में devices devices करा रहा हूँ तो फिर उसका meaning तो यह हुआ कि मैं आपको साथ में devices सारे करूँगा हूँ और इसलिए मैं आपको करवा रहा हूँ यह वाला आई हो आप समझे बात को अब आप एक चीज सुनो जो meter breeze है उसके बादे मैं आपको potentiometer करूँगा ठीक है आप सुनो meter breeze आपका क्या होता है meter breeze आपका एक ऐसा device होता है सबसे पहले ध्यान से सुनना एक लकडी का फटा होता है ऐसे एक wooden box आप बोल सकते हो ठीक है ऐसे लकडी का एक फटा होता है उस पे nickel की या लोहे की या aluminium की ऐसी L-shaped एक strip होती है इधर ठीक है भी एक L-shaped strip होती है इधर और एक L-shaped strip होती है इधर ठीक है एक L-shaped strip होती है इधर एसे और एक strip होती है इसके middle में ऐसे ये वाली जोस्त्री पैस के इस A-point पे और ये वाली जोस्त्री पैस के इस B-point पे इन दोनों points के बीच में एक साइस सो सेंटी मिटर कहलो या एक मिटर कहलो इतना लंबा एक wire होता है और ये wire जिस metal का होता है वो metal होती है या तो मेगनिन्स और यह होती है constanton ये नाम आप ध्यान में रखना ये जो wire होता है ये यह तो होता है मेगनिस का या ये wire होता है constanton का अब देखू ये A-point हो गया ये B-point हो गया ये हो गया आपका यह 100 C-point यहां आपका ये D-point यहां आपका E-point और यहां आपका F point और यह आपका Z point बस यह device है आपका meter bridge यह एक meter bridge है यह एक principle पर बेस्ट है मलब इसका एक anterior device है जो इससे पहले बना था उसको बोलते है headstone bridge जो आपका headstone bridge है यह एक ऐसा device है जो इससे पहले बना था फिर वो device जब successful हुआ तो यह बना यह आपको ध्यान में रखना है कल लोगे ठीक है अब आप एक चीज सुनो सर यह meter bridge काम क्या आता है students यह meter bridge यह काम आता है आपको मालो कोई पड़ा हुआ टुकड़ा बिल गया तार का अब आप यह जानना चाहते हो कि यार इसका resistance कितना है क्योंकि ना तो आपको यह पता कि यह तार है किस मेटल का, ना आपको यह पता कि यह तार है कितना लंबा क्या इसका रेजिस्टेंस है, तो आप इस वायर को यहां पर लगाओ, यहां पर F4Z के बेच में, और फिर थोड़ा सा मैं कंस्ट्रक्शन है, वो कंस्ट्रक्शन आप क करोगे तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि इसका डेजिस्टेंस कितना है ऐसा ऐसा एक मैथ्टोड होता है मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊँ तो उससे यह आप यह पता लगा सकते हैं क्लियर है तो सुनो फिर इसको पूरा सुनो यह पॉइंटस है यह पुएंटस है इसको पूरा सुपी ठीक़ वेट मिनस झाल झाल यह आपका F point है यह आपका Z point है ठीक है अब यह देखो मैं आपको बताता हूँ कि इसको setup कैसे करते हैं हाँ एक पीज़ मैं आपको बताना बूल गया इसमें यहाँ पर ऐसे scale भी होता है इसमें यहाँ पर ऐसे scale भी होता है ऐसे है चलो जी हाँ अब सुनो आप सबसे पहले हम लोग करते क्या है जो A point है ना उसको battery के positive से जोलते हैं इसको connect कर दिया battery के plus C इसको connect कर दिया battery के minus C फिर लगाते हैं हम एक key ठीक है फिर वो ही अपना device एक लगाते हैं हम rare state और इस rare state के negative को हम लोग किस से address करते हैं basic इसको बोलते हैं primary circuit C और D है ना उनके बीच में एक device लगाते हैं resistance box चलो students यही यही भूल रहा था मैं मैं सोच रहा था कि आपको resistance box बताऊं sorry अब मैं आपको यह तो चलो बताई दिया आप मैं आपको resistance box बताऊंगा एक तरफ ठीक है सुनो रेजिस्टेंस बोक्स या आर बी रेजिस्टेंस बोक्स क्या होता है एक ऐसे डबबा होता है ठीक है अच्छा resistance box के अंदर चलो एक चीज होता हूँ मेरे कौई आप उससे पहले एक बात कहो यह एक resistance है इससे मैं एक वायर ऐसे जोड़ता हूँ यहाँ वाला current है वो कहां से होकर जाएगा आपका answer तो मुझे नहीं पता क्या होगा बट मैं आपको answer देता हूँ शोड़ी current यहां से जाएगा current हमेशा वहां से जाना पसंद करता है जिदर उसको कम resistance मिले shortest path और path तो देखो दोनों एक जैसे ही है यह तार यहां है ऐसे ही है यह मतमानों आप दोनों सेम लेंथ की है अगर लेंथ इसका बहुत ज्यादा हो जाएगा तो इसका फिर resistance इससे ज्यादा हो जाएगा तो कहने का मतलब यह हुआ यह wire इसके जितना ही है तो guarantee सुदा है यह कि जो आपका resistance है जो आपका current है वो उदर से जाएगा जिदर उसको बिल्कुल भी resistance फिल ना हो वो यहां से जाएगा और कल को अगर मैं यह wire हटा दूँ तो फिर उसकी मजबूरी है फिर current यहीं से होकर जाएगा अच्छा resistance box के अंदर क्या हुआ कि जो scientist लोग थे उन्होंने एक बुखस मनाया क्लिर है उसमें उसोंने क्या किया बहुत सारी लोहे की खुंटियां लगा दिया ऐसे हैं एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ नो तस यारा बारा अब उन लोगों को बता था उन लोगोंने क्या किया यहां एक ओम का रेजिस्टेंस लगा दिया इनके बीच में यहां एक ओम का लगा दिया मान लो यहां एक ओम का लगा दिया रेजिस्टेंस यहां एक ओम का रेजिस्टेंस यहां एक ओम का रेजिस्टेंस यहां एक ओम का रेजिस्टेंस यहां भी वनो, यहां वनो, यहां वनो, ठीक है, इसको यहां बिटकर दिया, अब उन्होंने क्या किया, एक वाइर यहां ऐसे भी जोड़ दिया सब को, ठीक है, ऐसे, और अपने को यह डिवाइस दे दिया, यह तार बार निकाल के दे दिये दोनों, और बोले, अब इसको यूज कर दो चाहिए, एगा, अब आप एक चीज देखो, जो रेजिस्टेंस भोक्स है, जब उसको हम यहां लगाएंगे, C से इसको जोड़ देगे, और D से इसको जोड़ देगे, देखो रेजिस्टेंस भोक आपका एक्सपेनिमेंट चाह लो आपको अगर दो ओम का चाहिए तीन ओम का चाहिए च्यार ओम का चाहिए तो आप अलग अलग वायर काट होगी और कल को ये वायर खोज आते हैं और कुछ मलब कटे हुए वायर है उन पे वैसे वो संभाल के नहीं रखे जाते हैं सो टाइप की समश्या है ऐसा ही समश्या से निजात पाने के लिए उन्होंने एक एक ओम के रेजिस्टेंस के वायर काट के उनको ऐसे लगा दिया अब उन्होंने क्या किया अब उन्होंने बोला कि आप एक काम करो इस रेजिस्टेंस को हटाओ और हमारा दिया वजो रेजिस्टेंस वोक्स है उसको ऐसे लगा तो इनके बीज़ में लगा दिया हमने बोला ठीक है हमने आपका लगा दिया तो फिर अब हमें तो एक ओम का रेजिस्टेंस चाहिए था, तो वो बोले भी कोई दिक्कत नहीं, अगर आपको एक ओम का रेजिस्टेंस चाहिए तो आप इस वायर को तोड़ दो यहां से, हमने कहा ठीक है भी हमने तोड़ दिया, तो वो बोले ठीक है तो तोड़ दिया तो तो रेजिस्टेंस ना मिले, तो current ऐसे जाएगा, कुद कुद के, और circuit में सिर्फ कितने ओम का रेजिस्टेंस आएगा, वन ओम का, तो ऐसे ही हमने फिर क्या किया, हमने दो ओम का रेजिस्टेंस मांगा, तो उन्होंने बना भी इस wire को भी तोड़ दो, ठीक है, और इस wire को भी तोड़ तो, तो हमने क्या किया, इसको भी तोड़ दिया, और हमको मिल गया दो ओम का, रेजिस्टेंस, उन्होंने बुला भी, आप, हमने बुला, सर, हमें दुबारा एक ओम का चाहिए, तो उन्होंने बुला, रे, करो क्या, वापस यहां तो कोई वाहिद से, इनको जोई इसमें रेजिस्टेंस लगाया जाता है, बस इनके ऊपर से एक वायर ऐसे निकाला जाता है, ताकि सोट सर्कुट होता रहे, और जो रेजिस्टेंस हमें काम में लेना है, उसकी वायर हम तोड़ते जाए, अब देखो गाईज, वायर तोड़ना भी बहुत खराब काम है, अ फिर यहां क्या होता है, यहां स्टूडेंस वायर नहीं होते हैं, यह तो मैंने आपको समझाने के लिए बताया है, यहां ऐसे वायर नहीं होते है, रियल बोक्स में, रियल बोक्स में क्या होती है, ऐसे खुंटियां से होती है, ऐसे इनके ऊपर, और इन खुंटियों का जो इसी टाइप से अरेंजमेंट होता है कि इनको हम बाहर ऐसे निकाल सकते हैं खींच के ऐसे खींच के इनको बाहर निकाल सकते हैं और इनको वापस डाल सकते हैं यहां पर सुराख होते हैं तो जब हम एक ओम का रिजिस्टेंस आई है तो इस खुंटी के ऊपर यहां पर लिखा होता है Acom, हम इसको बाहर निकाल देते हैं, तो ये इतना wire circuit में असरता है Acom का resistance, और जब इसको वापस डाल देते हैं, तो जीरो ओम तो इस हिसाब से अपना जो system में चलता है, तो ये device है, ये होता है resistance box, इसको हम यहां पर लगाते हैं, clear है इतना, तो इस video के अंदर मैंने आपको meter breeze नहीं बताया, मैंने आपको क्या बताया, resistance box, अब मैं इस video को end कर रहा हूँ, resistance, meter breeze मैं इसके बाद बताऊँगा, ये सारा मैं वीडियो को end करूँगा, उसके बाद ये सारा जो cluster है, ये पूरा साफ करूँगा, ये वाला system, meter breeze, meter breeze को रखूँगा दुबारा, और उ ये नहीं आई सो, बाई बाई बाई